नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। दिसंबर का महीना जैसे जैसे आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, वैसे ही सर्दियां भी धीरे धीरे अपने पैर पसार रही है और मौसम कहीं ना कहीं काफी ज्यादा बदलाव देता हुआ नजर आ रहा है। कहीं कहीं पर बहुत तेज सर्द हवाएं चल रही हैं और कहीं कहीं पर एकदम से गर्मी और एकदम से सर्दी वाला माहौल यहाँ पर हो रहा है और कहीं पर सर्दियां बहुत ज़्यादा गहरी होती जा रही है, बहुत ज़्यादा ठंडी होती जा रही है और कहीं कहीं पर तो बादल और बारिश जैसे भी मौसम यहाँ पर बन रहे हैं। इस वजह से यहाँ पर देखा जाए तो ये जो समय है, इस समय में मौसम और जलवायु में कई सारे परिवर्तन यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। यहीं पर ज्योतिष में हम सभी कहीं ना कहीं पहले चीज़ों को देखने की कोशिश करते हैं, एक तरह से कह सकते हैं कि पूर्वानुमान लगाने की यहाँ पर कोशिश करते हैं। और मौसम या नेचर को लेकर के भी VedicAstrology में कई सारे सूत्र दिए गए हैं, कई सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि कैसे कौन सी ग्रह स्थिति किस तरह के मौसम को बनाती है, कैसे कौन सी ग्रह स्थिति किस तरह के मौसम को बिगाड़ती है, कैसे कौन सा ग्रह मौसम मौसम के अंदर अपना बड़ा प्रभाव देता है और कैसे कोई नक्षत्र एक अच्छे खासे मौसम को बिगाड़ के रख देता है। और इसी तरह से अभी रिसेंटली जिस तरह से ग्रह स्थिति चल रही है, मैं 1 दिसंबर से कंटिन्यूअसली इसकी कैलकुलेशन कर रहा था और अभी पिछले 10 दिनों में जो ग्रह चाल स्थिति बनी है, यहाँ पर जो ग्रहों और नक्षत्रों का सामंजस्य यहाँ पर बना है, उसे देख करके यहाँ पर कई सारी कैलकुलेशंस निकल के आ रही हैं। तो वही मैं आप सभी के साथ शेयर करने की कोशिश कर रहा हूं। ये समय दिखाता है कि जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा वैसे वैसे देखिएगा सर्दी और गर्मी का माहौल जो है वो अलग-अलग होता हुआ नजर आएगा और मौसम काफी ज्यादा परिवर्तन यहां पर देता हुआ नजर आएगा। कड़ाके की सर्दी यहां पर पड़ने वाली है। और एक और चीज यहां पर इंपॉर्टेंट बता देता हूं, ये वीडियो बनाने के पीछे एक मकसद ये भी था क्योंकि ये समय, ये स्थिति, ये सर्दियां, ये मौसम जो है ये सीधा का सीधा हमारी हेल्थ के ऊपर प्रभाव देने वाला है। देखिए, कोई भी मौसम जो होता है ये हर तरह से हर बार अलग-अलग तरीके से प्रभाव देता है। काफ़ी बार फसलों के ऊपर प्रभाव आता है, काफ़ी बार नेचर के ऊपर इसका प्रभाव देखने को मिलता है, काफ़ी बार इंसानों के ऊपर देखने को मिलता है और काफ़ी बार हमारी हेल्थ के ऊपर देखने को मिलता है। इस बार इस नेचर का जो, इस वेदर का जो ये प्रभाव देखने को मिल रहा है, इसका सीधा का सीधा प्रभाव हमारी हेल्थ के ऊपर ज़्यादा नज़र आ रहा है। इसी वजह से ये बा ये जो 2022 का जो एंड है, ये जो मौसम है, ये मौसम हमें कहीं ना कहीं बीमारी देता हुआ नजर आएगा। इसकी पूरी पूरी चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं।
अभी के समय में आप सभी को बहुत सारी चीजें मैं कहूंगा कि ध्यान रख करके चलिएगा। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज यहां पर आप सभी को जो ध्यान रखनी है, अपनी सेहत का पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। बिल्कुल भी ये कोशिश मत करिएगा कि 2023 में जब आप प्रवेश करेंगे तो अपनी हेल्थ को लेकर के आप बीमार रहें या अपनी एक तरह से डिजीज के साथ, किसी तरह की परेशानी के साथ आप 2023 में प्रवेश करें, ऐसा बिल्कुल भी मत करिएगा। अगर जो चीज़ें आप अपने लाइक जो चीज़ें आपकी ऑलरेडी बीमारी चल रही है, कोशिश करें कि उनसे अपने आप को दूर करने की कोशिश करें, अपने आप को क्योर करने की कोशिश करें और 2023 में जब आप एंटर करें तब आप पूरी तरह से स्वस्थ होकर के 2023 में एंटर करें तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसा ये देखिए बड़ा सिंपल है बोलना कि स्वस्थ रह करके नए साल में एंटर करें, बट ये मैं हर साल नहीं बोलता आपको, ये मैं सिर्फ इसी साल बोल रहा हूं क्योंकि ग्रह स्थिति कुछ ऐसी बनी हुई है जहां पर 2023 में जब हम प्रवेश करेंगे तो जिस समय पर 2023 में हम प्रवेश कर रहे हैं, जो कुंडली यहां पर बनती है, जो एक स्ट्रक्चर यहां पर बनता है, वो स्ट्रक्चर यही कहता है कि आपकी मनोस्थिति ही आपके 2023 को बनाने वाली है। इसके ऊपर और भी 2023 को लेकर के कई सारे वीडियो आपको दूंगा मैं अभी, जिसमें आपको और सारी चीजें मैं एक्सप्लेन करूंगा। बट क्योंकि यहां पर अभी हम बात कर रहे हैं 2022 और वेदर के और इसके प्रभाव हमारी हेल्थ के ऊपर पड़ने वाले हैं उसके बारे में, तो इसीलिए जो मनोस्थिति और जो हमारी बॉडी का जो एक एनर्जी स्ट्रक्चर रहेगा, यही एनर्जी स्ट्रक्चर 2023 में पूरे साल मेंटेन करता हुआ नजर आएगा या वो और ज्यादा रिड्यूस होता हुआ नजर आएगा। कुछ इस तरह के प्रभाव यहां पर देखने को मिल रहे हैं। इसी वजह से ये जो समय चल रहा है, इस समय में अभी आपको अपनी हेल्थ का पूरा पूरा ध्यान रखना है। खरमास शुरू हो जाएगा अभी, सूर्यदेव धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध की चाल भी काफी बार यहां पर बदलाव दे रही है और उसकी वजह से भी हम सभी को कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिप्रेशन या फिर थोड़ा सा मेंटल स्ट्रेस की चीजें यहां पर जरूर देखने को मिलेगी। और ऐसे में बोन्स, हड्डियों से संबंधित बीमारियां आपको ना हो जाए इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। सर्वाइकल इश्यूज ना हो जाए इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। वेन्स, नसों से रिलेटेड बीमारियां आपको ना हो इस बात का आप सभी को ध्यान रखना है। और खासकर उन सभी को कहूंगा जिन्हें अस्थमा है, जिन्हें सांस लेने की बीमारी है, उन्हें अपना पूरा पूरा ध्यान रखना है, क्योंकि दिसंबर और जनवरी का जो ये समय रहेगा ये इन्हें काफी ज्यादा परेशान करता हुआ नजर आएगा। खासकर अगर मैं बात करूं तो 21 दिसंबर से लेकर के और 18 जनवरी तक के बीच का जो समय रहेगा ये आपके लिए थोड़ा सा ज्यादा परेशानियों वाला रहेगा। इस समय के दौरान में अपने आप को पूरी तरह से प्रिकॉशंस के साथ रखें तो काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट आप सभी को देखने को मिलेंगे। थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर 2022 ये वो दिन रहेगा जब मौसम में बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे, बर्फबारी देखने को मिलेगी, मौसम में आप देखिएगा कि कहीं कहीं बारिश भी देखने को मिलेगी, बादल देखने को मिलेंगे, एकदम से आप देखिएगा सफोकेशन जैसा माहौल देखने को मिलेगा और दिन में अजीब सी गर्मी और रात को बड़ी कह सकते हैं भयंकर सर्दी, रिकॉर्ड टूटने वाली सर्दी यहाँ पर रहेगी, ये बिल्कुल क्लियरली दिखाई देता है। नवंबर में भी मौसम ने रिकॉर्ड तोड़े हैं यहाँ पर, दिसंबर और जनवरी में भी कहीं ना कहीं पुराने रिकॉर्ड टूट सकते हैं, इस तरह का माहौल यहाँ पर क्लियरली बनता हुआ दिखाई देता है। यही आपसे कहूंगा कि जो समय चाल है इसको समझिए, थोड़ा सा ग्रहों की स्थिति को समझिए यहाँ पर, और इस समय में अपने आप को वेदर के साथ एडजस्ट कर करके थोड़ा सा प्रिकॉशंस लेकर के चलने की कोशिश करें। हवाबाजी वाली बातें नहीं करनी है और ना ही अपने आप को लाइक ईगो में रखना है या फिर अपने आप को दिखावे में रखना है कि मैं तो कुछ नहीं पहनूंगा, मुझे ठंड नहीं लगती। अंदर से परेशान हो जाओगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब ये ठंड आपको अंदर से परेशान कर देगी और कैसे बीमारी आपके आसपास आ जाएगी। तो इसीलिए इस समय का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। ये जो समय चलेगा यही समय आगे, क्योंकि 2023 इनिशियली जो समय रहेगा ये वेदर में बहुत सारे चेंजेस लेकर के आ रहा है। कहीं बहुत तेज बारिश, कहीं बहुत कम बारिश, इस तरह का माहौल आगे बनता हुआ नजर आएगा। और कहीं फसलें बहुत ज़्यादा खराब हो जाएंगी, कहीं फसलें बहुत अच्छी होती हुई नजर आएंगी, बट वो पूरी नहीं पड़ेगी। इस तरह से योग यहाँ पर बन रहे हैं। 2023 का जो एक बेसिक कैलकुलेशन रहेगा ये मैं आपको सभी को बताऊंगा, उसमें आप सभी को सारी चीजें पता चलेंगी। बट अभी हमारा प्राइम मकसद, हमारा जो मेन मकसद है, ये आज 10 तारीख निकल चुकी है। अब जो इस आ, महीने के 20 दिन बचे हैं यहाँ पर, 21 दिन बचे हैं यहाँ पर, उन 21 डेज के अंदर हम सभी को अपनी हेल्थ को लेकर के पूरी तरह से प्रिकॉशंस रखने की जरूरत है। देखिए दिसंबर का महीना है, हम सभी घूमने जाते हैं, हम सभी आउटिंग पर जाते हैं, हम सभी बाहर इंजॉय करने के लिए निकलते हैं। बट आप सभी को एक चीज़ कहूँगा कि जहां कहीं पर भी आप जाना चाहें जा सकते हैं, प्रिकॉशंस रख करके जाइएगा, अननेसेसरी ट्रैवल मत करिएगा और बहुत ज़रूरत है तो ही ट्रैवल करें, या फिर ऐसी जगह मत जाइएगा जहां पर वेदर और ज़्यादा ख़राब हो रहा है, जैसे कि पहाड़ों में हो गया, बर्फबारी की तरफ हो गया, या फिर बहुत ज़्यादा बारिश का अगर माहौल है तो वहां पर मत जाइएगा, नहीं तो वहां से आप सिर्फ और सिर्फ बीमारी ही लेकर के आएंगे। इस तरह के योग यहाँ पर ज़रूर दिखाई देते हैं। और देखिएगा एक चीज़ और बता रहा हूँ आपको, 16 दिसंबर के बाद, स्पेशली 17 दिसंबर से लेकर के 8 जनवरी तक के बीच का जो समय रहेगा, 17th of January to 8th of January, 17th of December to 8th of January, ये जो समय रहेगा ये एक तरह से वायरल फीवर का समय रहेगा। इस समय में अपने आप को कोल्ड, कफ, फ्लू, फीवर से बचा के रखिएगा, इस बात का पूरा पूरा ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये समय आप सभी को जकड़ने का समय रहेगा, परिवार में बीमारियां फैलाने का समय रहेगा। एक पर्सन से ठीक हुआ, दूसरा बीमार हो गया, दूसरा ठीक हुआ, तीसरा बीमार हो गया, कुछ इसी तरह की चीजें यहां पर चलते हुए नजर आएंगी। और इन सभी से बचने के लिए पूरी जो हेल्थ, जो सर्दियों की जो ट्रीटमेंट होती है वो आप ले लें, खाने पीने का प्रॉपर ध्यान रखें, न्यूट्रिशंस का प्रॉपर ध्यान रखें, ड्राई फ्रूट्स का सेवन थोड़ा ज़्यादा करें, गर्म चीज़ों का सेवन थोड़ा सा ज़्यादा करें, काढ़ा हो गया, कावा हो गया, या फिर चाय हो गई, अदरक इलायची के साथ आप पीने की कोशिश करें। तो ये सारी चीज़ें जब आप करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जिस तरह से ये ग्रह नक्षत्र की चाल यहाँ पर चल रही है, डेफिनेटली अगर बारिश आती है तो ये मौसम और ज़्यादा ख़राब होता हुआ नजर आएगा और उसकी वजह से हमें डेफिनेटली परेशानियां महसूस करने को देखने को मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं कि ये ख़राब चीज़ें ना देखने को मिले और परिस्थितियां बहुत ज़्यादा ख़राब यहाँ पर ना हो। उम्मीद करता हूं कि आप सभी इस सर्दी के मौसम में बीमार नहीं होंगे, आप सभी इस समय को आराम से निकाल देंगे और आप सभी को किसी भी तरह से कोई परेशानी यहाँ पर नहीं होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।